Hey people, कैसे हैं? आप साब उमीद करूँगा, सब के सब fit and fine होंगे तो friends आज होने वाली है आप लोगों के बहुत देन की तमना पूरी क्योंकि आज मैं आया हूँ IQ Option के इंटरफेस के साथ आपने मुझे देखा होगा All Imptade के साथ ट्रेड लेते हुए बैनमो के साथ ट्रेड लेते हुए IQ Option के साथ बहुत ही कम बार आपने मुझे देखा होगा तो आज की जो वीडियो है यहाँ पे मैं आपके लिए IQ Option लेका है हूँ लाइव अकाउंट से आज हम ट्रेड लेने बाले हैं और वो भी बहुत ही प्यारी सी बॉलिंजर बैन की स्ट्राटजी के साथ फिलाल यहाँ पे मैंने कोई स्ट्राटजी यूज नहीं की है क्योंकि ओलिंप ट्रेड और बैनमो के अलवा IQ Option मैंने काफी दिनों के बाद ओपन किया है तो आज हम यहाँ पे देखेंगे कौन से स्ट्राटजी है क्या है तो आप लोगों की डिभाण पे यहाँ पे देखिए 100 डॉलर्स मैंने डिपॉजिट किया है इन रियल अकाउंट ओके तो आज हम लेने वाले है ट्रेड इसी 100 डॉलर से लेट सी क्या होता है यार एक और जीज़ बहुत सारे लोग है मुझे से कमेंड में पूचते है डियम में पूचते है कि सर आपको IQ Option से कोई परसनल दुश्मनी है या आप IQ Option के खिलाफ है अगेंस्ट है आप IQ Option में ट्रेड क्यों नहीं लेते तो भाया साफ साफ आंसर उन लोगों को कि मुझे IQ Option से कोई प्राबलम नहीं है यह मेरी खुद की चॉइस है परसनल चॉइस है मैं किसी में भी ट्रेड लेता हूँ क्योंकि यार कोई sponsorship का चक्कर नहीं है मुझे कोई जो मुझे पसंद लगती है जो मुझे लगता है कि यह पर्टिकुलर थौट है मेरा व्यूज है अबाउट इस पर्टिकुलर अप्लिकेशन बाइनरी अप्लिकेशन या पर्टिकुलर स्ट्राइडजी जो आप लोगों तक पहुचने चाहिए तो वो जो चीजे है वो आप लोगों तक पहुचाता हूँ उसके बीच में IQ Option है इसका जो इंटो फेस है मुझे थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत पसंद नहीं है इसलिए मैं IQ Option के साथ कमी आता हूँ लेकिन बहुत सारे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि IQ Option के कोई स्राइडजी बताओ और ये इसलिए आपके लिए 100 डिपाजिट किये है प्यारी से स्राइडजी बताने के लिए और यहीं पे हम ट्रेड लेंगे आज इसी इंटो फेस में लेकिन यार एक चीज़ कर देना यार वीडियो को लाइक कर देना देखने से पहले क्योंकि आपको पता है यार एकसाइटिंग वीडियो जरूर होने वाली है तो फ्रेंज यह IQ Option का इंटरफेस है और हमेशा की तरह हमारी जो परमपरा रही है उसके हिसाब से पहले हम सेटिंग्स कर लेते हैं क्योंकि IQ Option मेंने काफे दिनों बाद उपन किया है तो इसलिए भी जो है इनके सेटिंग्स जो है अपडेट से चेंज होते रहते तो सबसे पहले हाँ पर मैंने जो ग्राफ का टाइमिंग है वो मैंने एक मिनट का सेट कर दिया है अल्रेड़ी यहाँ पर केंडल स्टिक पैटर्न अनेबल है तो यहाँ पर हम चेंजेज नहीं करेंगे लेकिन एक चीज़ अगर मैंने यहाँ पर देखी तो देखे यहाँ पर हमें दो आप्शन मिलते हैं डिस्पले सेटिंग्स के और बाकी सारी अप्लिकेशन में दो आप्शन नहीं होते एक और चीज़ लोग मुझसे पूचते हैं कि क्या IQ Option Regulated Broker है तो भया 100% IQ Option Regulated Broker है आप चाहो तो Instagram पे भी जैक कर सकते हो तो अब जाते हैं स्ट्रेटजी पे तो स्ट्रेटजी पे आते हैं तो सबसे पहले देखेगे सारी स्ट्रेटजी आपको मिल जाएंगी तो अब देखेंगे यहाँ पे जाते हैं वो इस पे तो सौरी यार मेरे थोड़ा सा प्रनेंसियेशन में प्रॉब्लम हो गई अब बॉलिंजर बैंड पे जातें तो बॉलिंजर बैंड का period जो है इसे हम 20 कर देते हैं जैसा कि आपको पता है 20 मैंने सेट कर दिया है जो deviation है उसको 2 ही रखेंगे और इसको apply कर दिया है ठीक है यह है हमारी पॉलिंजर बैंड और यह एक ऐसी strategy रही है जो कि भाई आपके भाई ने बताया है आपको इसका combination और इसका combination बहुत अच्छा work कर रहा है अगर आपको थोड़ा सा भी doubt है तो इसका मैं अभी करके दिखा देता हूँ demonstration की कैसे यह strategy work करती है देखें तो यहाँ पर ग्राफ को zoom करने का option फलाल मुझे दिख नहीं रहा है कहां से करते हैं ओके let me check सबसे पहले एक चीज़ देखते हैं यहाँ पर आप इस situation में देखेंगे एक green कलर की candle आपको बहुत लंबी दिखी है उसके बाद आपको एक red कलर की candle मिलती है जैसे ही यह green कलर की candle इस red कलर की line को cross कर जाते हैं उसके बाद next जो है red कलर की candle मिल जाती है आपको जो इस line को cross करती है तो same direction में आपको 3-4 minute 5 minute के लिए trade ले लिनी आप win कर जाओगे same इसी direction में देखिए red color की candle आपको cross किया इसको yellow color की line को and then next candle green color की आपको मिलती है जिसने cross किया yellow color की line को तो आपको trade ले लिनी नहीं है 5 minute के लिए upwards के लिए आप definitely win करोगे same अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे थोड़ा सा जो market है वो stable नहीं है तो यहाँ का scenario को भी छोड़ते हैं अब आते हैं थोड़ा सा आगे देखिए यहाँ पे यहाँ पे देखिए green color ने cross किया लेकिन जब तक red color की नहीं बनती है आपको wait करना है जैसी आपको red color की मिल जाती है आपको downward direction में trade ले लेना है simple सी बात है ठेक है कोई ज़ादा complicated नहीं है लेकिन इस strategy को full proof करने के लिए आप MACD 2 bar use MACD भी use कर सकते हो उसके बाद और bollinger band आप standard deviation 2 यानि 2 के साथ and five के साथ आप इसको combination के साथ use कर सकते हो ताकि आपको market के stable होने की conditions मिलती रहे अब यहाँ पर हमें कोई signal मिल नहीं रहा है यह जो है हम में लगता है हर एक currency पर अलग-अलग use करना पड़ेगा थोड़ा सा typical होगा तो अभी फिलहाल देखते हैं इसी currency पर, okay, इस currency पर हमें कोई अभी आसार नहीं दिख रहे है तो यहाँ पर हम जल्दी से वापिस वो settings कर लेते हैं, या फिर एक काम करते हैं, यहाँ पर मैं cross कर देता हूँ, सारी currencies को बंद करते हैं let's see, okay, तो यहाँ पर भी फिलहाल अच्छे situation नहीं है, then we'll go for euro gbp, थोड़े सी currencies चेक कर लेते हैं, यहाँ भी हमारे पास कोई indication नहीं है, then we'll go for other currency, euro gpy, जहाँ भी हमें indication मिलता है, वहाँ पर हम trade लेंगे, तो यहाँ भी हमारे पास indication नहीं है, हमारी situation के हिसाब से, तो हमारी strategy को follow नहीं करते हैं, सबसे पहले हम amount to increase कर लेते हैं, 10 dollars के amount कर लेते हैं, 1 dollar में माजारी आएगा, ठीक है, market timing जो है, according to set कर लेंगे, trade जब लेंगे उसके accordingly, okay, तो अब GBP, CHF पे try करते हैं, मुझे लगता है, GBP की कोई भी currency अभी हमारी strategy के साथ नहीं है, ठीक है, तो हम इसको cross कर देते हैं, and then we'll go for the other currency, and let's see, okay, so, यूरो पे जाते हैं, क्योंकि GBP हमें support नहीं कर रहे हैं, guys, आपको थोड़ी सी outside voice आ रही होगी, I actually are, इसका मैं कुछ कर नहीं सकता हूं, by default है, इसका मैं कुछ कर नहीं सकता हूं, but, okay, तो ये, ये भी currency staple नहीं चल रही है, मतलब stable in the sense हमारी strategy के हिसाब से हमें आपर signal नहीं मिल रहा है, जैसा कि आपको पता है, guys, यार अगर आप कोई भी strategy follow करते हो, अगर आपको strategy follow करते हो, अगर मैं बात करता हूं, Bollinger Band की, तो आपको patience रखना बहुत important है, आपको currency में जल्दी जल्दी signals नहीं मिलेंगे, आपको time लगे signal मिलने में, लेकिन जब मिलेंगे, तो perfect मिलेंगे, okay, तो NZD, USD पे try करते हैं, यहाँ पे भी हमारे पास कोई signal verification नहीं है, and I'm too tired now actually for signal, अब देखिए, situation मेरे, जो अब इस signal के verification करते हैं, थोड़ा सा देखिए, यहाँ पे आपको red color की candle जैसी cross करती है, green color की candle ने वापिस cross किया तो आपको 5 minute की trade ले लेनी, आप win कर जाओगे, अब बात आते हैं, यहाँ पे, तो देखिए, यहाँ पे green color की candle ज़रूर बनी थी, लेकिन red color की candle ने, green color, इस red color की candle, trend line को cross नहीं किया था, तो हमने next candle का wait किया, next candle फिर से green बनी, फिर से red candle, next candle जो है red बनी थी और इसने cross कर दि तो ठीक है, मतलब देखिए, अब यहाँ पे बात करते हैं, इस situation में, तो देखिए, green color की candle बनती है, जैसे इसने red color की candle ने cross किया, तो आप यहाँ पे trade ले लेते हैं, 5 minute के लिए तो आफ विन कर जाते हैं, देखिए, बहुत अच्छा scenario है, बहुत अच्छी situation है, बहुत अच अच्छी strategy है, भाई यार इतनी प्यारी strategy के लिए एक like बनता है, और यार उमीद करो like, आपको भी पता है, believe करो कि अगर आप हमारे साथ बने रहते हो, channel के साथ बने रहते हो, telegram पे हो, और वीडियो को like करते हो, share करते हो, comments करते हो, तो यार एक ना एक दिन ऐसा जरूर आए करते हैं, क्या चल रहा है, देखो या पर सबसे अच्छी बात जो मुझे लगी 95% का profit दे रहा है, GBP, JPY 95% का profit, extremely unbelievable, 95% का profit तो भाई VIP अकाउंट में भी नहीं मिलता है, तो कोई बात नहीं, अच्छी बात है, तो मुझे लगता है, ये भी मुझे अब यूज करना पड़ेग है, गुमरली क्योंकि इतने अच्छे खासे profit में, प्रॉफिटर आपको मिल रहा है, तो मुझे लगता है, कि छोड़ना नीची है, ये chances को, अब और USD पर भी देख लेते हैं, देखे, आप समझ पा रहे होंगे, मैं आपको क्या कहनी कोशिश कर रहा हूँ, जैसी हमें वो situation म है, ऐसी कोई conditions नहीं मिल रही है, तो अब भाया, सिंपल सी बात है, 95% profit यहाँ पर हमें मिल रहा है, तो मैं amount को कर देता हूँ, 10 dollars, अब एक सिंपल सी trade लेते हैं, थोड़ा सा, थोड़ी छोटी trade लेंगे, लाइक अब उस confirmation के साथ नहीं जाएंगे, ठीक है, हम Bollinger Band के साथ trade नहीं लेंगे, क्योंकि इस तरह की कोई situation हमें नहीं मिल रही है, लेकिन अभी जो हम trade लेंगे, वो लेंगे, सिर्फ graph reading पे और graph patterns पे, ठीक है, win भी कर सकते है, hard भी सकते है, doesn't like, कुछ भी हो सकता है, लेकिन कोशिश करेंगे, अच्छा ही हो, let's see, अभी हम timing जो है, वो एक मि की, okay, तो अभी हमारे पास देखे, timing भी स्टार्ट हो गई है, लग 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 50 seconds है, तो यहाँ पर देखे, graph को जूम करने का option भी मुझे मिल गया है, थोड़े दिर पहले तो मिल भी नहीं रहा था, कि graph को जूम कैसे करते हैं, क्योंकि यह एक्छली काफी time हो गया, काफी time हो ठीक है, अब देखते हैं हमारा क्या है, क्या situation चल रही है, तो अभी तो हम expected profit में ही है, let's see, हमारे पास just 14 seconds का time अभी मिल इंटरफेस भी ठीक ठाकी है, लेकिन इसका mobile इंटरफेस में ना mobile की screen को tilt करना पड़ता है, जैसा बाइनमो में करना पड़ता है, और वो चीज वहाँ पर problem create कर जाती है, कई बार मुझे पसंद नहीं है, actually, वो scenario, ठीक है, तो अभी हमारे पास कितना time है, okay, तो trade अभी खतम होने ही वाली है, let's see, क्या होता है, 19 seconds left, okay, and next candle भी बनी है, green color की मितले, totally favor में है हमारे trade, अब तो कोई exceptional cases ही हो सकता है, जहाँ पर हमारे यानि बहुत ही बड़ी candle बन जाए, according, लेक ही, देखिये, देखिये, वा, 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 अलेक, देखिये, exceptional cases की बात की थी, और exceptional cases ही हमारे साथ हुआ, अज result हुआ है, $10 का loss, तो अब हम जाएंगे $20 की trade के साथ, अब हम जाएंगे, हमारी जो trade होगी, वो होगी, okay, $20 की, and अब ह येलो कलर की जो trend line है, इसको cross कर दिया है, तो अब हम वेट करेंगे, next candle का, अब हम वेट करेंगे, green कलर की candle हमें जैसे ही मिलती है, और जो red कल, इस trend line को cross कर देती है, तो हम यहाँ बे trade लेने वाले हैं, लगबग 3 या 4 मिनट की, आप 5 मिनट की भी prefer कर सकते हो, तीन या 4 करेंगे, तो अब हम वेट करेंगे, यह जो green कलर की लाइने से cross करेंगे, और इसने cross कर दिया है, हमारी trade जो है, हमने place कर दी है, $20 की, and timing जो है, हमारी, वो है, चार, तीन या 4 मिनट लग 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 लग, and let's see कि क्या होता है, तो अभी हम थोड़ा सा और जूम करते हैं, तो next candle बनी है, वो red कलर की बनी है, and देखते हैं कि क्या हम marketing impact, या फिर news के चपेट में आते हैं, यह यह win कर जाते हैं, यह strategy से अगर हम win कर जाते हैं, या फिर अगर हम win करते हैं, तो बहुत अच्छी बात है, लेकि win नहीं करते हैं, तो तो फिर हम कह सकते हैं, कि फिलहाल favor मे नहीं चल रहा है, क्योंकि देखें, कई बार यह जो strategy है, यह आपको 10 में से 8 cases में work करेगी, बट दो cases ऐसे होंगे 10 में से, जहां भी strategy आपके लिए work नहीं करने वाली है, तो उस cases में आपको खुदी समभालना है situation को, देखें, और एक चीज़ और बताना चाहूँगा, यार मैंने यार पर जो है, इतनी बड़ी-बड़ी trades ली है, मेरे पास investment जो है, वो कम investment है, 100Dолars का investment है, and मैंने जो trade ली है, 10Dolars की trade ली थी, loss करके में 20Dolars की trade ले रहा हूँ, बट मैं आपको हमेशा से suggest करूँगा, अगर आपका investment कम है, यालि अगर आपका investment है, 20Dolars का, यार तो आपकी जो trade है वो होनी चाहिए $1, then 2, then 5, then 11 तो इससे क्या होगा अब एक दो trade अगर आप हार जाते हो तीन trade हार जाते हो तो भी आप उसे cover कर सकते हो मार्टिकल से ठीक है यह situation है आप मार्टिकल से उसे cover कर सकते हो अब देखो red color की candle बनी थी अब आपस green color की candle बन गई है there are so many fluctuations एक minute की candlestick pattern अब हमने graph का रखा हुआ है उसके अंदर भी lots of fluctuations उसके अंदर भी lots of fluctuations इसलिए मैं आपको recommend करता हूँ यह जो strategy है यह आप use कर सकते हो या तो एक minute के लिए आप use कर सकते हो या आप use करो इसे 4 से 5 minute के लिए इसके between मत use करो मेरे हिसाब से वो आपके लिए better नहीं होगा in between आपको इसे use करना ठीक है और अभी देखो अभी हमारे हक में ही है and देखते हैं कि क्या होता है and depends on the next candle की अभी देखो last वाली trade जो है हम even last seconds तक जीत रहे थे but वो जो last candle ये जो last candle बनी थी red color की इसने पूरा ही scenario change कर दिया था तो अभी हम कुछ कह नहीं सकते फिलाल इस trade का भी हम कुछ कह नहीं सकते but according to our strategy things are going in our direction हमारे हक में चीज़े जा रही है अगर हम हमारी strategy की बात करते हैं strategy कमाल की है यार use जरूर करना मज़ा आएगा अगर strategy यूज करते हो तो definitely मज़ा आने वाले है आप लोग को strategy कमाल की है मैं आपको इसके उपर दो वीडियो डाल चुका हूँ जो कि ऑलिम trade पे है ऑलिम trade पे अगर आप यूज करते हो जो trade हम लेते हैं second confirmation के लिए जो use किया था हमने वो भी मैंने आप यूज नहीं किया मतलब second confirmation के लिए Bollinger Band भी हमने आप यूज नहीं किया तो तो total इसी लिए भी जो है आप अगर trade लेते हो याप तो आप एक और confirmation ले ले लेना है याप बालिंजर Band की जिसका deviation standard deviation आपको 2 रखना है and the second thing is जो उपर इसका volume रहता है वो आपको 5 रख देना है 5 is enough I think तो यहाँ पर देखें हम win कर गए है तो हमारा जो net amount है पहले कितना था when I started तो 100 था और अब हो गया है ये 109 यानि हम 9 dollar के profit में हैं जो और मुझे लगता है मैं pause ले लेना चाहिए क्योंकि market conditions अच्छी नहीं चल रही लेकिन हमारी strategy work कर रही है अगर आप 5 minute के लिए भी trade लेते हो तो अभी आप win कर रहे हो तो अच्छी बात है मैंने तो 4 minute के लिए ली थी फिलहाल अगर आप 5 minute के लोगे तो भी आप win करोगे उमीद करता हूँ यार इस strategy पसंद आई होगी और IQ auction के साथ काफ़े दिनों के बाद हमारे है तो उमीद करता हो मज़ा जरूरा होगा आप लोगो यार like आपने कर दिया होगा टेलिग्राइम पर आप join हो गए होगे टेलिग्राइम चलिए गयाज यार बलाकात करेंगे नेक्स वीडियो में थिंक यू सो मच